Hello everyone, I'm DJ Mercy and I'm back with another tutorial. मैं यहाँ पर आपको kick and bass को mix करके दिखाऊँगा. Basically, एक sidechain tutorial है, मैं यहाँ पर EQ नहीं करूँगा. So, जो आप sidechain करते होंगे, वो आप normal sidechain यूज़ करते होंगे, आप plug-in यूज़ करते होंगे, kickstar, alfo tools, या gross bit या आप automation के through भी कर सकते हैं. मैं यहाँ पर plug-in यूज़ करने वाला हूँ, वो है Shaperbox from CableGuys. So, आप यह देख रहे हैं, मैं यह पर एक छोटा सा project है. So, आप यह सुन सकते हैं. So, आप सुन रहे हैं कि यह मेरी kick है और मेरी bass यह आपस में conflict कर रही है. Basically, bass की frequency मेरी kick की frequency को टक कर रही है. So, यह हमारे dance music, electronic dance music है. यहां हमारी kick dominant होती है. So, मैं यहाँ पर side-chain कर आँगा. So, मैं यहाँ पर side-chain कर आँगा. मैं इसे mixer में डाल लेता हूँ, मैंने basically mixer में पहले ही डाल लगा है. So, मैं यहाँ पर, अगर आप normal side-chain यूज़ करते हैं, like kick start. Kick तो यहाँ पर clean हो गई है. Click cut out करके आ रही है. But, हमारी base की energy भी miss हो गई है. Because, यह first note, duck कर रहा है मेरा kick start. So, जो मैं यहाँ पर use करूँगा, मैं use करूँगा shape-up box. आप यह technique peak control के थूँभी कर सकते हो. तो मैंने यहाँ पर shape-up box दिया, मैंने volume में गया. और अगर मैं को normal side-chain करने है, मैं यहाँ side-chain करके, और grid chain करके, use कर सकता हूँ. Same thing, but जो मैं यहाँ यहाँ यूज़ करने वाला हूँ, वो है multi-band side-chain. So, मेरा यहाँ पर आप देखरो, एक band है, मैं यहाँ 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 यह mid-band overall star frequency को cover कर रहा है, तो इसलिए वो star frequency को duck कर रहा है. मैं यहाँ पर band decide करूँगा, पहले मैं solo कर लेता हूँ, और mid-band को flat कर लेता हूँ, और low band को select करके, पहले side-chain apply करता हूँ. तो आप यहाँ पर band decide कर सकते हैं, आपको कितना low रखना है, कितना mid रखना है, और कितना high रखना है. तो आप सुन सुनके tweak कर सकता है, यहाँ मैंने इसे side-chain कर दिया है, मैं फिर mid-band को भी side-chain करूँगा, और बट यहाँ पर मैं percentage कम कर लूँगा, dry और wet की percentage मैंने यहाँ पर कम कर लिया है, around 40 रख लेता है. solo का हम unclick करते है, थोड़ी सी percentage बढ़ा है, ठीक है, तो आप ही सुन रहे हैं कि मेरी kick cut-through कर रही है, बट मेरी base के अंदर energy भी still वहाँ पर है. तो आप एक बाद सुन लेता है, with plugin, without plugin, मैं plugin off कर देता हूँ, और मैं plugin on कर देता हूँ. चाहे आप इसे और भी tweak कर सकते हैं, बट अभी मैं भी इसे आगया tweak करूँगा, बट फॉर दिस, अभी हम इसे यहाँ पर छोड़ देते हैं. इप लाग इस रुटोरियल, सब्सक्राइब मैं चैनल, तिल देन टेकर बाई बाई बाई, सिया. क्वाँ देकर, तेकर बाई झाल झाल